Hey guys, welcome back. कैसे हो आप लोग? गाइस आप लोग इंडिया से हो और आपने ये कहावतें जरूर सुनी होंगी जो मैं अभी बताने वाला हूं। उड़ता हुआ तीर किसी के फटे में टांग और साथ साथ अपने पैर पे कुल्हाड़ी नहीं मारनी चाहिए। यकीनन आप इंडिया से हो तो आपने ये कहावतें जरूर सुनी होंगी, सुनिए। लेकिन मिस्टर सीजेड ने ये कहावतें नहीं सुनी है। यकीनन वो इंडिया के नहीं है तो क्यों सुनेंगे भाई, इंडिया से नहीं है। आपने कहावतें सुनी है क्योंकि आप इंडिया से हैं। मिस्टर सीजेड बाइनेंस के सीईओ इंडिया से नहीं है, इसलिए उन्होंने ये कहावतें नहीं सुनी और इसका नुकसान उनको अब बहुत ज्यादा हो रहा है। कहीं पर वो नेगेटिव हो रहे हैं, कहीं पर उनको ट्रोल किया जा रहा है, कहीं पर उनकी नेगेटिव इमेज दिखाई जा रही है। और अगर मैं बात करूं कहीं कहीं तारीफ भी हो रही है, दोनों पहलू हैं, मगर ज्यादातर वो ट्रोल हो रहे हैं। अब ट्रोल क्यों हो रहे हैं इसके बारे में बात करेंगे। साथ साथ बात करेंगे कि देखिए उनका क्या योगदान रहा है। देखिए अगर मैं बात करूं उनको, मेरे हिसाब से मैं अपना पॉइंट ऑफ व्यू बता रहा हूं, हीरो बनने का बहुत चाव है, यकीनन वो हीरो भी हैं, लेकिन जब आप इतनी ऊंची वाली पोस्ट पे बैठे हो कि आपको लाखों करोड़ों लोग फॉलो करते हैं, तब आप कुछ भी नहीं बोल सकते। मेरी बात से सहमत हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना। मैं बात कर लेता हूं कुछ दिन पहले की, जब सोलाना चैन को हैक हो गया था। सोलाना चैन हैक हो गया, ठीक है, समझ आ गया कि भाई हैक हो गया। बहुत सारी एक्सचेंजों के साथ ऐसा होता है, उसको धीरे धीरे संभाल लिया भी जाता है और उन्होंने भी यही करा कि उसको संभाल लिया, हैक हो गया। अब उस टाइम सोलाना चैन को कितना नुकसान हुआ था, सात हजार वॉलेट को हैक कर लिया गया था। अब सात हजार डॉलर, इतने लाखों वॉलेट में से सात हजार वॉलेट हैक हो गए। मैं समझता हूं ये गलत बात है, सात हजार होल्डर्स का नुकसान हुआ यकीनन, लेकिन इतना नुकसान उनको होल्डर के नुकसान से नहीं था, मतलब इतना नुकसान उनके जो वॉलेट हैक हुए तो उससे नुकसान नहीं था, उससे कई ज्यादा गुना उनको नुकसान हुआ जब मिस्टर सीजेड ने उनका ट्वीट किया कि भाई सोलाना की चैन जो है, सोलाना की चैन जो है हैक हो गई है। मानते कि नहीं मानते? क्योंकि वो इतनी ऊपर पोस्ट पे हैं, अगर वो कुछ भी लिख देते हैं तो लाखों करोड़ों लोगों के दिमाग में पैनिक हो जाता है। यकीनन वो न्यूज बड़ी हो जाती है और उसका नुकसान सोलाना को झेलना पड़ा। सात हजार वॉलेट का हैक होने का इतना नुकसान नहीं था जितना बाइनेंस के सीईओ मिस्टर सीजेड ने जब वो ट्वीट किया उससे ज्यादा नुकसान सोलाना को झेलना पड़ा यकीनन। ठीक है, मैं बात मानता हूं। अब जो बात हुई है एफटीएक्स और बाइनेंस के थ्रू, ये भी देखिए कहीं ना कहीं आप मानते हैं एक बहुत ही बड़ा ड्रामा खेला गया, बहुत ही बड़ा drama, drama in the sense कि यार ये बातें आराम से भी हो सकती थी, ये बातें जैसे आपने डील करी है, जो पहले वाली डील करी है, जो जितने भी आपने एफटीएक्स टोकन लिए, जितनी भी सारी डील थी जैसे वो हुई है वैसे इसको रिजॉल्व भी किया जा सकता था, मगर इसका एक बहुत ही हाई प्रोफाइल ड्रामा बनाया गया जिसका खामियाजा एफटीएक्स को भुगतना पड़ा। यकीनन मैं तो कहूंगा कि एफटीएक्स भी कहीं ना कहीं गलत कर रहा था, ठीक है, गलत हो रहा था, लेकिन उसको तरीका दूसरा होया जा सकता था जिसमें लाखों लोगों का, मतलब मैं तो कहूंगा करोड़ों लोगों का नुकसान बचाया जा सकता था, मार्केट को डंपिंग से बचाया जा सकता था। अब देखिए एफ टी एक्स और बाइनेंस का इतना बड़ा नुकसान नहीं था जितना पूरी दुनिया का नुकसान हुआ। दो सौ बिलियन डॉलर का नुकसान जो है अपनी क्रिप्टो इंडस्ट्री को देखना पड़ा। अब खैर ये तो अलग अलग पहलू हैं। अगर मैं बात करूं एफ टी एक्स की, वन पॉइंट नाइन जीरो ये अभी लोएस्ट है, मैं तो कहूंगा इस साल का लोएस्ट, पिछले साल का लोएस्ट और उससे पिछले साल का लोएस्ट। वन पॉइंट नाइन ज़ीरो ये इसका प्राइस है अभी। अगर मैं करंट की प्राइस की बात करूं तो दो डॉलर के आसपास चल रहा है, मतलब इसने ऑल टाइम लो लगाया वन पॉइंट नाइन ज़ीरो। लेकिन सोचिए ना, अट्ठावन डॉलर का कॉइन आज वन पॉइंट नाइन ज़ीरो पे ट्रेड कर रहा है। यकीनन देखिए एक एक्सचेंज का टोकन था, एक एक्सचेंज का नेटिव टोकन था जो आज इतने लोएस्ट पे पहुंच गया। ये सिर्फ किस लिए हुआ? क्योंकि दो बड़े लोगों की फाइट हो गई। अब इसमें नुकसान किसका हुआ? इसमें नुकसान हुआ होल्डर्स का, जितने भी इन्वेस्टर हैं उनका, और साथ साथ जितनी एक्सचेंज पे, मतलब एफ टी एक्स एक्सचेंज पे जितना भी फंड पड़ा था लोगों का, अब वो हैक के कगार पे आ गया। मतलब एक्सचेंज ने घोषणा कर दी है कि हम हैक हो गए। अब ये भी कहीं ना कहीं ड्रामा तो नहीं है कि इन सब चीजों से निपटने की चीजें तो नहीं करी जा रही, इन चीजों से निपटने का तरीका तो नहीं ढूंढा जा रहा कि भाई लोगों को फंड देना पड़ेगा, इतना उनके आगे देखना पड़ेगा, इतना फंड्स को निकाल के देना पड़ेगा, फंड्स को विड्रॉल को रोकना पड़ेगा, बहुत सारी चीजें करनी पड़ेंगी। तो सबसे आसान तरीका क्या हो सकता है कि भाई हैक हो गई, आपका जो वॉलेट है हैक हो गया, आपके जो एसेट्स हैं वो हैक हो गए और किसी को देना लेना नहीं पड़ेगा। ये भी कहीं ना कहीं ड्रामा नहीं लगता आपको कि हैक हो गया? अब देखिए ये तो कुछ भी हो सकता है। अभी तो फिलहाल जिस तरफ से हम देख रहे हैं कि हाँ भाई हैक हुआ है और लोगों के जितने भी एसेट्स हैं वो खतरे में हैं, एक्सचेंज हैक हो गई है। लेकिन अगर मैं बात करूं वहीं सोलाना की, इस सारे केस में सोलाना को भी बहुत झेलना पड़ा है। अगर मैं बात करूं दो सौ पैंतालीस डॉलर का कॉइन, दो सौ पैंतालीस डॉलर का कॉइन ऑल टाइम लो बारह डॉलर और अभी भी बारह डॉलर के आसपास ट्रेड कर रहा है। मतलब देखिए ना सोलाना को कितना बुरा झेलना पड़ा। जब ये हैक हुआ था तब से अब तक ये लगातार डाउनफॉल की तरफ चल रहा है और आज जैसे मार्केट डाउन हो रही है उस वजह से भी क्या हो रहा है कि और ज्यादा ये डाउन हो रहा है सोलाना। यकीनन सभी कॉइन डाउन हो रहे हैं, मैं कहूं बी टी सी की वो भी डाउन हो रहा है, मैं कहूं खुद बी एन बी की वो भी डाउन हो रहा है। लेकिन बी एन बी की एक जबरदस्त न्यूज आई है। अब शानदार न्यूज नहीं, मैं तो कहूंगा नेगेटिव न्यूज आई है। अब नेगेटिव न्यूज कैसे? देखिए ये नेगेटिव न्यूज है बी एन बी के लिए। अब बी एन बी के लिए क्यों, मैं आपको बताता हूं। मैंने शाम को ये ट्वीट देखा जिसपे लिखा होता मिस्टर वेल, इन्होंने बताया कि व्हाइट बिट एक्सचेंज पे जो सेवेंटी नंबर की एक्सचेंज है व्हाइट बिट, पूरी दुनिया में सेवेंटी नंबर पे आती है। आपने सुन रखा होगा, शायद नहीं भी सुन रखा होगा, बहुत से लोगों ने नहीं सुन रखा होगा, बहुत से लोगों के अकाउंट भी उसमें है।
अब उन्होंने क्या अनाउंसमेंट की, मैं पहली अनाउंसमेंट कहूंगा मिस्टर वेल की, जिन्होंने अनाउंसमेंट की कि बीएनबी को डीलिस्ट करा जा रहा है इस एक्सचेंज पे। एक बहुत बड़ी न्यूज थी कि बीएनबी को डीलिस्ट करना इतना बड़ा, मतलब मैं तो कहूंगा हिम्मत किसमें थी कि बीएनबी को डीलिस्ट कर दे। और मतलब ये सीधे तौर पे कहीं ना कहीं सीधे तौर पे पंगा नहीं होगा, कहीं ना कहीं सीधे तौर पे फाइट नहीं होगी बाइनेंस से कि यार बीएनबी को डीलिस्ट करने की बात कर रहे हैं। हो भी सकती है और ये कहीं ना कहीं शुरुआत भी हो सकती है कि बीएनबी से अब लोग आगे खुल के आए कि भाई नहीं, कुछ तो गलत हो रहा है। देखिए एक्सचेंज, जब आप इतने ऊंचे पोस्ट पे बैठे हैं तो कुछ भी पोस्ट नहीं कर सकते। और मैं तो कहूंगा वो जो ट्विटर है वो एक एक्सचेंज का ट्विटर होना चाहिए। आपकी एक्सचेंज पे क्या अपडेट आ रही है वो आप दे सकते हो, पूरी दुनिया में क्या अपडेट चल रहा है वो तो उस एक्सचेंज पे नहीं मिलनी चाहिए ना। और मैं तो कहूंगा कि सिर्फ मजे लेने वाली बात कि आप मजे ले रहे हो, सीधे तौर पे दिखता है कि उस ट्वीट के जरिए क्या बताया जा रहा है, आपके मजे लिए जा रहे हैं, मार्केट के मजे लिए जा रहे हैं या सिर्फ अपडेट बताई जा रही है। कुछ भी हो सकता है, हम इसके बारे में बात नहीं करेंगे। लेकिन अगर मैं बात करूं, मिस्टर वेल ने एक अनाउंसमेंट की कि भाई व्हाइट बिट एक्सचेंज कह रही है कि बीएनबी को डीलिस्ट करेंगे, और ये हो सकता था कि नहीं हो सकता था, इसके लिए हम पूरा रुके और इंतजार करा हमने उस डेट का कि जिस दिन बीएनबी जो है डीलिस्ट हो जाए, और कंफर्म भी हुआ। ये एक्सचेंज की अनाउंसमेंट है, इन्होंने इसको डीलिस्ट कर दिया, मतलब बीएनबी को डीलिस्ट करा, बीएनबी को आ, फ्यूचर ट्रेड में डीलिस्ट करा और साथ साथ बीएनबी के जितने भी पेयर थे उनको डीलिस्ट कर दिया। अब बीएनबी के नाम से व्हाइट बिट एक्सचेंज पे कुछ भी नहीं है। अब ये कुछ भी हो सकता है, एक पब्लिसिटी स्टंट भी हो सकता है और एक शुरुआत भी हो सकती है। अब फिलहाल देखिए, अब ये दो तीन न्यूज जो है मार्केट में घूम रही है, कहीं ना कहीं एफटीएक्स का और बुरा हाल होने वाला है, कहीं ना कहीं सोलाना का और बुरा हाल होने वाला है, और कहीं ना कहीं पूरी क्रिप्टो मार्केट का बुरा हाल होने वाला है। बीटीसी दोबारा अपने बॉटम को छू सकता है यकीनन। बॉटम, हम बॉटम की क्या बात कर रहे हैं, हम बात करें बारह तेरह हजार डॉलर भी अगर आप बीटीसी को देखो तो कोई बड़ी बात नहीं है, और ये डरा देने वाले आंकड़े हैं। आने वाले टाइम में क्या होगा, कैसी चीजें बदलेंगी, सब कुछ अपडेट मेरे टेलीग्राम पे आपको मिलता रहता है। फ्यूचर ट्रेड मिलती रहती है। फ्यूचर ट्रेड के बारे में सीखना है तो आपको ये टाइम है फ्यूचर ट्रेड के बारे में सीखना। और मैंने सिर्फ तीन वीडियो में एक्सप्लेन करा है कि फ्यूचर ट्रेड कैसे करते हैं, उस पर ट्रेड कैसे लेते हैं, प्रॉफिट बुक कैसे करते हैं, लॉस बुक कैसे करते हैं, क्या है रिस्क मैनेजमेंट, सब कुछ मैंने आपको उस तीन वीडियो में बताया। एक काम कीजिए, ये थंबनेल है एक वीडियो का और ये प्लेलिस्ट है, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे वहां पर आप सब कुछ समझ सकते हैं तीन वीडियो देखकर। मेरे साथ जुड़ जाइए, मैं अपने टेलीग्राम पे आपको फ्यूचर ट्रेड देता रहता हूं, इससे आप थोड़ा बहुत अमाउंट कमा सकते हैं। अब आप कहेंगे भाई इस टाइम कैसे कमा सकते हैं? फ्यूचर ट्रेड ये एक ऐसा जरिया है जो हमें अभी थोड़ी बहुत कमाई दे सकता है। थोड़ी बहुत क्या, कभी जैकपॉट लग जाए तो बहुत ही उम्दा वाली।
जैसे भी मार्केट डाउन जा रही है, हम अगर प्रिडिक्ट करें मार्केट डाउन जा रही है और हमने अगर शॉर्ट ले ली है, शॉर्ट कहते हैं कि हमने बताया है कि मार्केट डाउन जा रही है और हमने उस शॉर्ट को ले लिया, तो अगर मार्केट डाउन गई तो हमें एक बहुत जबरदस्त प्रॉफिट मिलता है। कितना भी गुना ले सकते हैं आप, पांच एक्स, दस एक्स, बीस एक्स, ये लिवरेज होती है। ये सारी चीजें आप समझ जाएंगे, आप बहुत बड़ी चीजें नहीं है। तीन वीडियो देखेंगे दस दस मिनट की, आधे घंटे में आप फ्यूचर ट्रेड सीखने वाले हैं। आप मेरे टेलीग्राम से जरूर जुड़ जाना। और आने वाली क्या अपडेट होती है, कैसी अपडेट होती है, सारी अपडेट मेरे चैनल से आपको मिलती रहती है। तो आपने क्या करना है, देखिए समझाने का तरीका बिल्कुल सिंपल है ना। कुछ आपको ऐसे ऐसे शब्दों का जाल में तो नहीं फंसाया जिससे आप ना समझ पा रहे हो, बिल्कुल सिंपल है। क्योंकि मैं हमेशा ऐसे समझाता हूं कि मेरी वीडियो बिगनर देख रहा है, मेरे दिमाग में हमेशा ये रहता है कि मेरी वीडियो बिगनर देख रहा है। मैं ये नहीं जानता हूं कि मेरी वीडियो बहुत प्रो देख रहे हैं। प्रो देख रहे होंगे वो भी समझेंगे और बिगनर देख रहे होंगे वो भी समझेंगे। अगर मैं अपनी लैंग्वेज ऐसी करूं कि सिर्फ प्रो के लिए कि भाई मैं नीचे वाला तो सब बता चुका हूं, अब सिर्फ ऊपर ऊपर वालों को समझाना है, तो ऐसा नहीं होता। मैं हमेशा शुरुआत से शुरुआत करता हूं, तो मैं हमेशा अपनी लैंग्वेज वैसे रखता हूं कि वो बिगनर को समझ आए, ताकि वो दोनों पहलुओं को समझ आ जाएंगे। वीडियो क्वालिटी और साउंड क्वालिटी आप लोग देख रहे हैं, सब कुछ अच्छा हो तो आपको क्या करना है, सिर्फ एक ही काम, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकॉन दबा देना ताकि आप मेरी वीडियो देख पाए सबसे पहले। तब तक के लिए thank you so much guys.